कि खबर के विंद्ध के सीधी से है जहां सीधी मां भारी बारिस परिसानी के सबब बन रहा है इस सिति है कि लोगन के घरन मां पानी घुस रहा है और लोग अब गुहार लगाये हैं प्रशासन से मदत के आस लगाये रहे हैं तो निश्य द्रके यह पहल बगेली न्यू चैनल में हमका निश्तिवारी अपना पंचेरगात सबय जैने इनका प्रणाम करी थे और सुरवात करी थे यह बेयत बड़ी खबर के जहां अपना पतिक बताया दे कि बीती रात से होई रही लगातार सीधी मंबारिस बड़ी बारी सीधी वाल लगातार हुए रही है हाला कि आरोपिया है प्रेडित प्रक्ति के जिनके तवारे यह कहागा कि कलेक्टर और जिम्मेदार अधिकारीन तक आपन बाद जरूर हम पहुचाएं लेकिन उनका जो है समझ में नहीं आए रहा है कि या जो स्थिती है य जरूर लगी रहा है कि इस्थिती गंभीर ही तत्काल प्रशाशन यदि एमा एक्सन नहीं ले ता आगे जाए कि कोनों एक बड़ी उगटता घर सकती कहा है कि लगातार रीवा मां यदी बात कीन जायता एक दीवाल गीरी वो मां चार मां सूमन के जान चली गए यह में साग मां पानी के यदि जो कहा जाए ओमा संपर्क मायें तो उसे सीधा घर जमिदोज होई के संभावना बन जा थी वह एक बेहत खतरनाक है ता सुनी और देखी यह पूरी जो है तस्वीर जो पूरी सीधे लाइब तस्वीर ही जो अपना का सोचे मां मजबूर कह दिए प्रसास ता तत्काल जो है मदद के आसा जो है कहनों कहों वो फिर्ट परिवार कह रहा है तो आपने परिवार के रख बोद ख्यान धन्यवाद प्रणाब कर दो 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 मेरा घार अदर चुका है मेरा चुका है हमारे फसल भी नश्ट हो चुकी है और यह मेरा बोर भी बोड़ चुका है यहां मेरा घर दूबने से बहुत ओर चुका है कापना संतान के सुक से बंचित है बहिने संपर्क करी विंद शेत्र के विख्यात पहिल टेस्ट्यू बेबी सेंटर से महिला से संबंधित कोनो गंभीर समस्या के खाते संपर्क करी प्रते दिन पुराना तीर्थ मेमोरियल अस्पताल खुटे ही रीवा करी रीवा करी बार तीर्थ में अस्पताल से बंचित विंद प्रते नादे आफर विंद शेंगा झाल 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 झाल